मतलब ये खबर मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ। मे भी हो सकता है, मुझे कोई इसकी श्योरिटी नहीं है। मुझ, मैं अभी गया था शोरूम तो वहाँ से मुझे ये बातें पता चली हैं। मैं उन पर उतना ट्रस्ट नहीं कर सकता क्योंकि लोग बस बोलते बहुत हैं फोर्ड बहुत अच्छी है, इसके कार की डायनेमिक्स अच्छी होती हैं, कार की ड्राइविंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन लेता कोई नहीं है। सब जाके वही एयर फिल्टर और एयर प्योरीफायर देख के गाड़ी खरीदते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज का ये वीडियो है मेरे लिए काफ़ी सैड वीडियो है, जितने भी फोर्ड ओनर्स या फोर्ड लवर्स हैं उनके लिए काफ़ी सैड वीडियो है। एंड मोस्टली लोगों को ये न्यूज़ दो दिन पहले पता चल चुकी है एंड मैंने दो दिन तक इस पर कुछ रिस्पॉन्ड नहीं किया खास। काफ़ी लोगों ने मुझे रिस्पॉन्ड करने को बोला एंड मुझे बार बार बोला कि आप इस पर कुछ अपने व्यूज़ शेयर करिए एंड मतलब लोगों ने कहा कि इस पर वीडियो बनाओ तो बट मैं दो दिन इसीलिए रुक गया था क्योंकि एक तो सीरियसली मेरा मूड ख़राब हो गया था वो न्यूज़ सुन के कि Ford is exiting India and official statement थी फोर्ड की एंड उसके बाद मेरा मूड ख़राब हो गया सबसे पहले तो बहुत ही मतलब बुरा लगा। एंड उसके बाद एक दिन तक कुछ करने का मन नहीं किया ठीक से। फिर उसके बाद नेक्स्ट डे मैंने कहा थोड़ा रुकते हैं कि फ़िलहाल सारी चीज़ें एक बार आउट हो जाएं कि क्या क्या चीज़ें हैं, फोर्ड क्या प्लान कर रहा है, अब बाहर जा रहा है तो क्या एक्सपोर्ट करेगा। मैंने कहा सारी चीज़ें एक बार पता चल जाएं एक दो दिन में, उसके बाद मैं वीडियो बनाता हूँ। तो आज वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो हाँ, ये बात सच है कि फोर्ड इंडिया से फ़िलहाल के लिए तो जा रही है एंड फोर्ड ने अपने दोनों प्लांट्स जो हैं बंद करने का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। एंड उसके बाद अब फोर्ड की कोई भी कार सेल्स पे नहीं जाएगी, जितनी बची हुई है वो लॉट खाली होगा, उसके बाद कोई भी कार फोर्ड की ऑन सेल नहीं रहेगी। आपकी Ford Aspire, Figo, Freestyle, EcoSport, ये चार गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर हुआ करती थी, इनकी मैन्युफैक्चरिंग बंद हो चुकी है अब। तो यही न्यूज़ थी। एंड वही है कि ये वीडियो मैंने बनाया कि प्रॉब्लम सबसे बड़ी यही है कि फोर्ड के जाने का कारण थोड़ा फोर्ड की भी गलती है, उसके साथ साथ हम Consumers की भी गलती है। एंड ये मैं बहुत पहले से बोलते आया हूँ कि ये गलती दोनों की है, फोर्ड की भी थोड़ी गलती है, Consumers की भी है। Consumers की गलती कहाँ से है? यहाँ पे अभी मैंने देखा काफ़ी सारे पोस्ट आ रहे थे इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे भी, जितने वीडियोस बने फोर्ड के ऊपर अभी पिछले दो दिन में कि फोर्ड जा रही है अब, तो सबके कमेंट सेक्शंस में यही चीज़ें भरी हुई हैं कि will miss you Ford and Ford was very good car making company and मतलब हमें बहुत पसंद है फोर्ड की कार। लेकिन उनमें से मोस्टली लोग बस लिखते हैं, बोलते हैं, लेकिन एंड में जाके वो ख़रीदेंगे कोई एयर फिल्टर वाली कार या आपकी माइलेज मशीन ख़रीदेंगे। तो बात वही है कि बोलने से कुछ नहीं होता है। अगर आपको कार पसंद थी तो आपको बाय करनी चाहिए थी। एंड अगर कार बाय करते लोग, मतलब अगर आधी सेल्स भी बड़ी मैन्युफैक्चरर जो इंडिया की हैं उनकी आधी सेल्स भी अगर फोर्ड ले पाता तो आधी सेल्स से भी फोर्ड का काम चल जाता है। एंड पिछले दस साल में फोर्ड को टू बिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ है, जहाँ तक आर्टिकल्स में बोला गया है। एंड टू बिलियन डॉलर्स मतलब ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार करोड़ का लॉस हुआ है पिछले दस साल में फोर्ड को। तो ये लॉस काफ़ी बड़ा है।
एंड वही बात है कि फोर्ड को इतना लॉस हो रहा था, इसी की वजह से शायद उन्होंने डिसीजन बनाया। एंड जो मेरा पुराना वाला वीडियो था जो एक महीने पहले मैंने अर्नव के साथ बनाया था, वो वीडियो में इसीलिए मैंने वो वीडियो प्राइवेट कर दिया अब, क्योंकि उस वीडियो की रेलेवेंस अब रही नहीं। क्योंकि उस समय तक जहाँ तक न्यूज़ थी इको स्पोर्ट की टेस्टिंग चल रही थी, फोर्ड फिगो ऑटोमेटिक लॉन्च हुई थी, तो वैसे देख के ऊपर से बिल्कुल नहीं लग रहा था कि फोर्ड जाने वाली है। लेकिन कल अचानक से न्यूज़ आती है कि नहीं भाई हम तो शट कर रहे हैं। एंड उसके बाद पता चलता है कि फोर्ड में आपकी इको स्पोर्ट की जो टेस्टिंग चल रही थी वो सब भी बंद कर दिया। एंड पता नहीं क्यों टेस्ट कर रहे थे वो कार, मुझे अब समझ नहीं आया कि जब उन्हें बंद ही करना था तो टेस्ट क्यों कर रहे थे। वही सब देख के मुझे हम प्रिडिक्ट कर रहे थे कि फोर्ड नहीं जाएगी, लेकिन एट एंड अब फोर्ड ने कह दिया है कि वो जा रहे हैं, अब केवल वो सी बी यू यूनिट्स वगैरह बेचेंगे। बट फोर्ड के कंज्यूमर जो अभी आ, मेरी ऑडियंस में कई सारे लोग होंगे जिन्होंने फोर्ड की कार बाय कर रखी है, इनफैक्ट मेरी भी फोर्ड की कार है फ्री स्टाइल, तो क्या बात है कि लोग परेशान है कि क्या सर्विस वगैरह मिलती रहेगी या नहीं मिलेगी, तो उसमें आपको कोई टेंशन की बात नहीं है। अभी आज मैं सर्विस सेंटर गया ही था, अभी वो वाली क्लिप आप लोग देख लीजिए।
तो अभी मैं निकल गया हूँ शोरूम की तरफ एंड अभी देखते हैं कि रियलिटी में क्या चेक है इस समय, क्योंकि बंद तो हो गई है कंपनी, बट वही मैंने कहा कि एक बार अपडेट लेने चला जाता हूँ, क्योंकि यहाँ जो शोरूम है काफ़ी छोटा है, मतलब वो बड़े शोरूम का एक सब्सिडरी है, तो अब पता नहीं ये खुला रहेगा यहाँ पे कि नहीं। तो वही मैंने कहा एक बार पता कर लेते हैं कि ये कंटिन्यू करेंगे सर्विसेज की नहीं। तो चलिए चलते हैं, फिर देखते हैं, मैं आपको बताता हूँ पता करके कि क्या अपडेट है इस समय इस सिटी का।
So I am at Ford. तो आ चुका हूँ, मैंने बात वगैरह कर ली है एंड कुछ फैक्ट्स पता चले हैं जो लोगों को नहीं पता है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो फिलहाल चलते हैं घर पे एंड वहाँ पे बैठ के आराम से मैं बाकी चीज़ें डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ और बताता हूँ कि क्या एक्चुअली में चीज़ें चल रही हैं फोर्ड के अंदर। चलिए चलते हैं घर पहले। तो सर्विस सेंटर में होके आया, वहाँ पे मैंने सब पता किया। सेल्स वाले एम्प्लॉयज़ जो हैं उनको ले ऑफ कर दिया जाएगा कुछ दिनों में, दो तीन महीने में, लेकिन जो आपकी सर्विस वाले एम्प्लॉयज़ एंड सर्विस है वो चालू रहेगी। तो वो सारी चीज़ें अभी फ़िलहाल तीन चार साल तक तो नहीं कोई दिक्कत आने वाली है। बट वही ओवर the time जैसे जैसे अगर फोर्ड वैनिश हो जाती है इंडिया से, हो ही गई है, अगर फोर्ड कुछ अपना और कोई प्लान नहीं लाती, एग्जीक्यूट नहीं करती है, तो एट एंड यही होने वाला है कि अब आपको सर्विस मिलती तो रहेगी, वारंटी भी मिलेगी। जैसे आज मैं अपना, मेरा पीछे वाला पावर विंडो जो है काम नहीं कर रहा था, वो मैं ठीक करा गया एंड ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी, उन्होंने तुरंत पार्ट वगैरह देखा एंड उसको ठीक कर दिया। तो पार्ट्स की अवेलेबिलिटी है, बेसिक पार्ट्स की अवेलेबिलिटी हमेशा रहेगी, तो उसमें कोई इशू नहीं। लेकिन हाँ, over the period of time जो है थोड़ी डिग्रेड होती जाएगी, जैसे कि शेवरले के साथ हुआ।
एंड रीसेल वैल्यू की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि रीसेल बहुत ही नीचे आ गई अब कार्स की। पहले जो कार अगर फ्री स्टाइल कोई नहीं है, अगर मैं बेचता है फ्री स्टाइल तो ऑलमोस्ट ये पाँच लाख तक बिक जाती, लेकिन अब ये तीन वीन के आसपास बिकेगी। तो यही सारी चीज़ें हैं, जैसे endavour हो गई, कोई भी कार हो गई फोर्ड की, सबकी रीसेल बहुत डाउन आ गई है। तो मेरा आप लोगों से यही ओपिनियन रहेगा कि अगर आप फोर्ड की कार ओन करते हैं तो उसको सेल करने मत भागिए अभी, क्योंकि आपको फोर्ड के अलावा और कोई कार चलाने में मज़ा ही नहीं आएगा। तो ये बात है। तो आप सबसे बेटर यही है कि आप जो है कार को अपनी चलाएं, दस साल तक चलाएं, मतलब अगर पाँच छः साल एटलीस्ट और चलाएं अपनी कार को, पाँच छः साल तक तो आपकी कार में कोई इशू नहीं आएगा। तो तब तक चलाएं, उस कार के मज़े लें, तब उसको सेल करने की सोचें। अभी इसको सेल करना समझदारी नहीं है मेरे अकॉर्डिंग, एंड मैं भी नहीं सेल करने वाला इस कार को, इसको अभी मैं पाँच साल एटलीस्ट रखूँगा, क्योंकि ford freestyle चलाने के बाद इतना बढ़िया ये ऑप्शन था अपने सेगमेंट में, अब इसके अलावा मैं क्या ही बाय करूँगा। इससे बेटर ड्राइविंग डायनामिक्स किसी कार के नहीं है। एक फॉक्सवैगन के हैं तो उनकी सर्विस ही इतनी महंगी है कि और उनकी कार्स में भी कोई अपडेट आता नहीं है। तो फॉक्सवैगन को अगर हम छोड़ दें, साइड कर देते हैं, तो उसके अलावा कोई कार है ही नहीं जो इसके आसपास आए ड्राइविंग डायनामिक्स में इस प्राइस पॉइंट पे। तो बेचने का तो कोई वही नहीं बनता है, क्योंकि नो डाउट ये किंग थी अपनी सेगमेंट में अगर आप ड्राइविंग डायनामिक्स की बात करते हैं ना, सेफ्टी फीचर्स की बात करते हैं, क्योंकि इसी का देखा देखी बाकी कार्स में सेफ्टी फीचर्स आना शुरू हुए, वरना 2015 से फोर्ड जो है सिक्स एयरबैग्स दे रहा था, जब लोगों को पता ही नहीं था एयरबैग होते क्या हैं, तब से फोर्ड दे रहा है सिक्स एयरबैग्स। तो फोर्ड 15 से स्टार्ट हुआ एंड 15 के बाद से फोर्ड काफ़ी इंप्रूव हो गया था, सर्विस सस्ती हो गई थी, प्रोडक्ट्स ठीक ठाक अच्छे आ रहे थे, डीजल इंजन काफ़ी अच्छा था इनका। उसके बाद भी over the period of time ये जो छः साल हैं इसमें भी फोर्ड ने कुछ खास सेल नहीं की। तो फोर्ड के साथ ये था कि उन्होंने ट्राई किया लेकिन लोगों ने रिस्पॉन्स नहीं किया। जो आज कुछ मैन्युफैक्चरर्स अपने टॉप वेरिएंट में सिक्स एयरबैग्स ऑफर कर रहे हैं, पहले कोई एक एयरबैग भी ऑफर नहीं करता था मोस्टली मैन्युफैक्चरर्स अपनी कार के साथ। ऑप्शनल में कुछ मैन्युफैक्चरर्स करते थे, लेकिन फोर्ड हर कार के टॉप वेरिएंट में सिक्स एयरबैग्स ऑफर करता था एंड लोअर वेरिएंट्स में टू एयरबैग्स। तो ये सारी चीज़ें फोर्ड हमेशा से पिछले छः साल से कर रहा है, जो कि इंडियन मार्केट में बाकी कंपनीज ने पिछले दो साल में या तीन साल में करना शुरू किया है। एंड अब फोर्ड चला गया मार्केट से तो कंपटीशन कम हो गया है। उसके साथ साथ अब सेफ्टी पे पता नहीं कितना ही ध्यान दिया जाएगा, टाटा दे रही है बट उसके अलावा और कोई ब्रांड तो मुझे नहीं लग रहा है ठीक से दे रही है, जो मेन स्ट्रीम ब्रांड है। टाटा महिंद्रा सेफ्टी पे थोड़ा ध्यान दे रही है, लेकिन उसके अलावा और किसी का कुछ समझ नहीं आ रहा सेफ्टी का। एंड ओवरऑल यही मेरा ओपिनियन था, मैं क्या ही बोलूँ इस पर। बंद हो गई है, न्यूज़ सच है, और बाकी तो वही है कि जो फोर्ड चलाते थे उन्हीं को पता है कि फोर्ड की क्वालिटी, फोर्ड के ड्राइविंग डायनामिक्स एंड फोर्ड की सर्विस कितनी सस्ती है। जो लोगों को लगता है कि फोर्ड की सर्विस महंगी है या फोर्ड की कार्स माइलेज नहीं देती, सारी चीज़ें मिथ हैं, टोटली मिथ हैं। आज मैं आपको बता देता हूँ, ये पेट्रोल कार है, मैं कई बार अपनी वीडियोस में पहले भी बोल चुका हूँ कि ये मुझे सेवनटीन एटीन का माइलेज दे सकती है। एंड अगर मैं इसी की कॉम्पिटिटर में बात करूँ तो अगर आप अल्ट्रोज़ को लेते हैं या स्विफ्ट को लेते हैं, आई ट्वेंटी को लेते हैं, सब मैक्स टू मैक्स बीस का दे देंगे आपको।
तो अगर दो किलोमीटर का फ़र्क पड़ रहा है तो इसमें पावर सबसे ज़्यादा है 96 पीएस है नेचुरली एस्पिरेटेड के साथ। एंड इससे ज़्यादा पावर उन सारी कार्स में नहीं है, अगर मैं टर्बो इंजन को छोड़ दूँ। डेफिनेटली सी बात है, थोड़ा सा माइलेज कम होगा, लेकिन सेवनटीन एटीन मुझे आज भी मिलता है इस कार से हाईवे पे। मैं तो खुश हूँ। एंड डीजल इंजन इसका काफ़ी अच्छा माइलेज देता है, वो तो उनके बराबर ही डीजल के बराबर माइलेज देता है ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री आराम से दे देता है वो डीजल इंजन। तो माइलेज में भी कोई इशू नहीं था फोर्ड के साथ वही छोटी मोटी चीज़ें थी। फोर्ड की गलती बस यही थी कि फोर्ड ने जो है अपनी जो मार्केट को ना समझा नहीं ठीक से। फोर्ड समझ तो गया था बट वही है कि फोर्ड ने कार के लुक्स पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। आजकल इंडियन Consumers क्या है, लुक्स इतने ज़्यादा ख़तरनाक कंपनीज बना रही, इतने ज़्यादा फंकी लुक्स, इतने ज़्यादा शार्प लुक्स बना रही, जैसे आपकी सेल्टस हो गई या टाटा भी काफ़ी अग्रेसिव बना रहा है, किया हो गई जैसे सेल्टस मैंने बताया, सोनेट हो गई, ये सब कार्स आप देख सकते हैं काफ़ी अग्रेसिव लुक है, काफ़ी फ्रेश लुक है। लेकिन फोर्ड और फॉक्सवैगन ये सब मैन्युफैक्चरर्स जो हैं एक सटल लुक दे रहे थे, जो कि लोगों को आज उतना पसंद नहीं आता है, तो लोग अट्रैक्ट नहीं होते हैं। मुझे लगता है अगर फोर्ड केवल अपनी कार्स के आगे वाले हिस्से को जो है फिर से ठीक से उसको वो कर देती, रीडिज़ाइन कर देती एंड आगे का बम्पर चेंज कर देती, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स दे देती, थोड़ा शार्प लुक्स दे देती थी, डेफिनेटली मुझे लगता है फोर्ड की सेल्स इंक्रीज़ होती। एंड मुझे लगता है फोर्ड ने एग्जिट जो है थोड़ा जल्दी कर दी है। फोर्ड को एटलीस्ट मुझे लगता है पाँच साल और देने चाहिए थे मार्केट में, जब इलेक्ट्रिक एरा आ जाता इंडिया में, एंड इलेक्ट्रिक कार्स में भी उनको थोड़ा सा अपना हाथ आजमाना था। एंड ओवरऑल लोग सेफ्टी की तरफ भी शिफ्ट हो रहे हैं अब धीरे धीरे। मारुति का जो मार्केट शेयर है वो कम होता जा रहा है पिछले दो तीन महीने से। आप अगर सेल्स चेक करेंगे तो मारुति का मार्केट शेयर कम होता जा रहा है, ह्युंडई का भी कम होता जा रहा है। एंड ये दोनों कार कंपनीज, मैन्युफैक्चरर कंपनीज की कार्स मोस्टली अनसेफ हैं, मतलब दो स्टार तीन स्टार वाली कार्स हैं इन लोगों के पास। तो बात वही है कि अनसेफ कार्स की तरफ लोग कम जा रहे हैं। टाटा का मार्केट शेयर बढ़ रहा है, महिंद्रा का बढ़ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये दोनों का, कार मैन्युफैक्चरर्स इंडियन हैं एंड ये सेफ्टी पे ध्यान दे रहे हैं, तो सेफ्टी पे लोगों का ध्यान अब जाने लगा है। तो वही मुझे लगता है फोर्ड अगर रुकती थोड़ी देर एंड अपना अपडेट करती प्रोडक्ट, जैसे फ्री स्टाइल को अपडेट करती, इको स्पोर्ट को करने वाली थी, एस्पायर को अपडेट कर देती एंड एक इको स्पोर्ट और एंडेवर के बीच में एक प्रोडक्ट और प्लेस कर देती, तो मुझे लगता है फोर्ड डेफिनेटली काफ़ी अच्छी पोजीशन बना पाती है। एंड फोर्ड की पोजीशन इतनी बुरी भी नहीं थी। डैटसन का हाल देख सकते हैं आप, निसान का भी हाल संभला है मैग्नाइट की वजह से, अदरवाइज निसान के तो हाल काफ़ी बुरे थे। तो ये सारी चीज़ें हैं। निसान के कितने बुरे हाल थे, अभी उसके ना किक्स बिक रही थी, कोई कंपनी नहीं बिक, कोई कार उनकी नहीं बिक रही थी, लेकिन फोर्ड की तो एंडेवर भी अच्छी बिक रही थी, इको स्पोर्ट अच्छी बिक रही थी एंड फ्री स्टाइल भी एक रिस्पेक्टेबल नंबर्स में सेल हो रही थी। लेकिन वही है कि इनको पता नहीं क्या लगा कि एग्जिट करना चाहिए इंडियन मार्केट से, क्योंकि फोर्ड से भी ज़्यादा ख़राब हालत में फॉक्सवैगन भी है, उनकी तो कोई कार उतनी खास सेल नहीं हो रही है अभी। उन्होंने भी इंडियन मार्केट को समझ के प्रोडक्ट लॉन्च करना शुरू किया है, उन्होंने भी अडेप्ट करना शुरू कर दिया कि इंडियंस को चाहिए फीचर्स ज़्यादा चाहिए एंड इंडियन को लुक्स काफ़ी अच्छे चाहिए।
ये दोनों चीज़ें अगर कार में हो तो डेफिनेटली बिकने लगती है। रेनो ने भी ये समझ लिया, तो रेनो की भी सेल्स इंक्रीज़ हो गई जब उन्होंने क्विड निकाली, लुक्स बेहतर थे अंदर से, भले वो कार्स उतनी अच्छी ना हो ड्राइविंग में या क्वालिटी में उतनी अच्छी ना हो वो कार, डेफिनेटली नहीं अच्छी है वो। आपकी रेनो की ट्राइबर हो गई, काइगर हो गई, निसान मैग्नाइट हो गई, ये सब कार्स इन्होंने निकाली किस लिए? ताकि कस्टमर को फीचर ज़्यादा मिले एंड लुक्स। तो देखिए इनको सक्सेस मिली। तो सीधी सी बात ये थी कि इंडियन मार्केट में अगर थोड़ा सा लुक्स को इंक्रीज़ कर देता फोर्ड तो कुछ बात बन सकती थी। एंड फोर्ड को एटलीस्ट 2026 तक रुकना चाहिए था, आई थिंक पाँच साल का वेट करना चाहिए था, इको स्पोर्ट अपडेट करनी चाहिए थी एंड अपडेट करके एक बार देखना चाहिए था रिस्पॉन्स। और मुझे लगता है कि रिस्पॉन्स मिलता फोर्ड को, लेकिन वही है, फोर्ड ने जाना ज़्यादा बेहतर समझा। एंड अभी कुछ मतलब ये खबर मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ, मे भी हो सकता है, मुझे कोई इसकी श्योरिटी नहीं है। मुझ मैं अभी गया था शोरूम तो वहाँ से मुझे ये बातें पता चली हैं, मैं उन पर उतना ट्रस्ट नहीं कर सकता क्योंकि उनको भी मेन कंपनी के मैनेजमेंट का तो पता नहीं है। बट उन्होंने ऐसा बताया है कि चिप्स की शॉर्टेज की वजह से फोर्ड ने जो है इसको अभी बंद कर दिया है सेल्स को, और मे बी फोर्ड जो है नेक्स्ट ईयर तक वापस से सेल्स जो है एंड मैन्युफैक्चरिंग जो है शुरू कर सकती है, ऐसा मुझे वहाँ के डीलर्स बता रहे थे फोर्ड वाले। मुझे इस पर कोई ऐसा नहीं है, मैं नहीं कह रहा ये बात सच है, लेकिन हो सकता है, कुछ चांसेस हैं कि फोर्ड हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर तक मे बी फोर्ड अपने कुछ नए लाइनअप के साथ वापस आ जाए। क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये चीज़ें सच क्यों लग रही हैं, मैं कोई इमोशनल होके नहीं बोल रहा कि नहीं नहीं आ जाएगी फोर्ड, इमोशनल नहीं होके बोल रहा, मैं लॉजिकली बोल रहा हूँ। और लॉजिक क्या है मेरा कि ford ecosport की टेस्टिंग कर रहा था, साफ साफ दिख रहा था। ford endavour के एक बड़े इंजन की टेस्टिंग कर रहा था। क्यों कर रहा था फोर्ड? अगर फोर्ड रैप अप करने की सोच रहा है तो वो छः महीने आठ महीने पहले ही वो सारी चीज़ें बंद कर देते हैं, बट उन्होंने बंद कहाँ किया, अभी पिछले महीने ford ecosport के स्पाई शॉट्स आ रहे थे। तो मे भी हो सकता है कि फोर्ड जो है फ़िलहाल अभी एक साल के लिए थोड़ा ठंडा पड़ा रहे, एंड हो सकता है नेक्स्ट ईयर से जब शॉर्टेज कम हो जाएगी उन चिप्स की, चिप्स की अवेलेबिलिटी वापस से आ जाएगी, तो मे भी हो सकता है कि फोर्ड दोबारा से सेल शुरू कर दे, ऐसा हो भी सकता है, you never know. But इसको मैं नहीं कह रहा कि ये बात सच है या हंड्रेड परसेंट ट्रू होगी। तो यही था मेरा आज का वीडियो फोर्ड के ऊपर, एंड कोई स्क्रिप्टिंग नहीं थी, मुझे जो जो इन्फॉर्मेशन पता चली मैंने आपको बता दी। एंड वही है, फोर्ड का आपको सर्विस मिलती रहेगी, सारी चीज़ें मिलती रहेंगी, तो अगर आप ओन करते हैं फोर्ड की कार तो टेंशन मत लीजिए। एंड जो मैंने आपको बताया अभी पॉइंट, वो भी हो सकता है सच हो, मे बी। एंड ओवरऑल हम Consumers भी जिम्मेदार हैं फोर्ड के जाने पे, क्योंकि लोग बस बोलते बहुत हैं फोर्ड बहुत अच्छी है, इसके कार की डायनेमिक्स अच्छी होती हैं, कार की ड्राइविंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन लेता कोई नहीं है, सब जाके वही एयर फिल्टर और एयर प्योरीफायर देख के गाड़ी खरीदते हैं। तो बात वही है कि फोर्ड के एम्प्लॉयज़ खुद ही नहीं खरीदते फोर्ड की गाड़ी, तो क्या ही मैं बोलूँ।
तो वही है कि सिंपली सी बात है, यहाँ पे Consumers की भी गलती है कि आपकी वजह से एक अच्छी कार मैन्युफैक्चरर कंपनी इंडिया छोड़ के जा रही है। तो यही था मेरा एक वीडियो, एंड वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए एंड सेफ चलिए। Good bye.